केके गुपताजी से निवधन करूंगा कि वहां हमारे राजस्तान के स्वच्छता के ब्रांड में सडर है स्वच्छता का प्रतिक जिन्हा हमारे नदर हमारे प्रधामत्री को दे रहे हैं आदरी केके गुपता कि हमारे उद्यपूर के सांसत हमारे लाडले प्रधामन जी गा स्वागत के लिए निवदन करने को पदारे उनका स्वागत करें भायार जो निमीन भारत माता की बेने स्वार धाम की बोल कैसरिया लाल की बोलो भारत मता की भारती जन्ता पार्टी की नरेंदर जी मोधी की समानित मंच अमारे डेश के यसस्वी प्रधान मंत्री जी आजन्य नरेंदर मोधी साब हमारे सभी भारती जन्ता पार्टी के बारा ही विदान सभाक्षेत्र के प्रताक्षी गान हमारे मेरे लोक सभा के साथी आजन्य मान संकर जी निनामा साब राजे सभा के हमारे सदर्शय आजन्य हरश्वर्धन संग जी डुंगरपूर सभी हमारे जिलाद देख जी और इस विशाल सभा में पदारे हुए सभी मेरे भाई और बेनों इवासातियों सम्मानित मंच मैं आप सब की तरफ से मान्य प्रदान मंत्री जी का बहुत बहुत स्वागत अभिननन करना चाहता हूँ इस बेनी सर दाम पर इस विशाल जनसभा को सम्मोधित करने के लिए आप पदारे हैं आप सब की तरफ से हमारे दोनों संसे दिक्षेत्र की जनता की तरफ से स्वागत और अभिननन करता हूँ हमारे प्रदान मंत्री जी हम सब को मार्दर्शन देंगे इनी शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद क्योंक धन्यवाद क्योंक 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 बारत मता की जय जय वाला माव जी जय जय बेड़े इश्वर धाम मन्द पर विराज मान साउसद में मेरे साथी श्री अर्जुनलाल जी मिना सिमान शंकर निरामा स्रीमान हर्सवर्धन सेंजी डुंगरपूर प्रदेश पाध्यक्ष स्रीमान चुनिलाल गरास्याजी प्रतापकड के जिलाद्यक्ष बाई दंदराश शर्माजी बासवाडा के जिलाद्यक्ष बाई मनोरलाल जी त्रिवेदी डुंगरपूर नगर परिशत के अध्यक्ष स्रीमान केके गुपता डुंगरपूर जिलाद्यक्ष स्रीमान वेल जी पाटिदार जी और इस चुनाओ में भारतिय जनता पार्टी के उमीदवार हमारे करमट कारकरता और जनता की सेवा को समर्पीत धरियाबाद से सिवान गौतमलाल मिना गौतमलाल जी यहां जाईए 84 से स्री सुशील कटारा सलुमबर से अमरुतलाल मिना सागवाणा से संकरलाल डेचा खेरवाणा से नानालाल अहारी डुंगरपूर से मादवलाल वरहात भागी दोरा से खेमराज गरासिया आजपूर से गोपी चन मिना बासवाणा से हक्रू मैडा गड़ी से कैलास मिना कुसलगर से भीमा भाई डामोर गाटोल से हरेंद्र निरामा आप सब दोनों हाथ उपर करके मुठी बन करके भारत मा की जय बोल करके मेरे इन सबी साथ्यों को आशिरवाद दीजिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद मेरा मन करता है कि आज भाषन के पहले ही एक शिकायत करना चाहता हूँ करूँ बुरा नहीं मानोगे ना और बुरे मान जाओगे तो पक्का भरसा करूँ आप पे आपको बुरा लगेगा मेरी शिकायत बड़ी जोरदार है करूँ शिकायत मैं जरा आपसे पूछना चाहता हूँ कि 2013-14 में जब मैं लोगसभा का चुनाव लड़ रहा था पार्तिय जंता पार्टी ने मुझे प्रधान मंत्री बनाना कोशित कर दिया था मैं खुद मेरे लिए वोट मागने जाता था उस समय भी आपके बीच आया था लेकिन उस समय किसे आधे लोग भी नहीं आये थे और आज जहां भी मेरी नजर पहुंच रही है लोग ही लोग नजर आ रहे हैं लोग ही लोग नजर आ रहे हैं और जब मैं हलिकॉप्टर से उतर रहा था मैं देखा यह जितनी पुलिया है जितने रास्ते हैं लोग चले आ रहे हैं मैं इधर भी देख रहा हूँ लोग चले आ रहे हैं भाई यों बहनों ऐसी गर्मी में और साथ में चुनाव की गर्मी इतनी बड़ी तादाद मैं और विशेशकर के बहने आप सब मुझे आसिरवाद देने के लिए आएं मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ बासवाड़ा के मेरे प्यारे भाईयों बहनों हम जब बासवाड़ा आते हैं तो हम गुजरात के लोगों तो ऐसा ही लगता है ज़िए हम अपने घर गए हैं केम चो इतना अपना पान इतना प्यार इतनी निकता और मैं आज कहना चाहूंगा दिल खोल करके कहना चाहूंगा आप जो प्यार दे रहे हैं न मैं इसे ब्याज समयत लोटाऊंगा और विकास करके लोटाऊंगा विकास करके लोटाऊंगा यह मैं आपको बादा करता हूँ भाईयों बेहनों सोम माही और जाखम के संगर परसीद वागण के प्रयाग और आदिवाश्यों के महाकुम बेनेस्वर धाम को मेरा कोटी कोटी नमन माता त्रिपुरा सुंद्री के आशिरवाद से जीवन्थ हमारा डुंगर पूर बासवाडा और उद्यवपूर के जन जन को भी मेरा प्रणाम बागण की धर्ती भारतियों के उस सव गवरवपुन शौरिय की प्रयना सली है जिसने अन्यार अत्याचार के विरूत उच नीच के भाव से उपर उठ करके लड़ने की प्रेरना देगी महरणा प्रताप ने कैसे अत्याचारियों को नाको चने दवा दिये वागण की ये धर्ती उस असीम सौरिय की साक्षी है भाईयों बैनों जब मैं बासवना आता हूं जब मेरे आदिवासी भाईयों बैनों के बीच आता हूं तब अमर शहीत बाली का काली बाई को भी सर जुका करके नमन करता हूं भाईयों बैनों जब मैं गुजरात था तो अक्सर मुझे मानगट आने का सौभागे मिलता था और आपके हां से भी बहुत बड़ी मात्रा में लोग मानगट आते थे मध्यप्रदेश से भी बहुत बड़ी मात्रा में मानगट लोग आते थे लेकिन जब तक बीजेपी की सरकार न बनी गुजरात में राजस्थान में मध्यप्रदेश में पुरानी सरकारों ने बुला दिया था मानगट कहां है क्या है गोविन गुरु कौन थे जलिया वाला बाग से भी भेंकर कांड जहां हुआ था और अनेक मेरे आदिवासी भाई जो आदादी का जंग लड़ रहे थे गोविन गुरु ने उनका नित्त्त्व किया था हम लोग जब आये तो हमने वहां इस मारक बनाया और हर साल गोविन गुरु के सम्मान वहां मेला लगता है भाई यो बेहनो और मैं गुजरात में था तो अक्षर वहां आया करता था आप ऐसे सबसे मुझे मिलने का मोका मिलता था भाई यो बेहनो ऐसे देश के लिए जीने मरने वाले महापुरुशों को भी मैं आज अपने सद्धा सुमन देता हूं भाई यो बेहनो आप मुझे बताईए जवाब देंगे न आदे लोग तो बोलते ही निए जवाब देंगे क्या पक्का देंगे मुझे बताईए ये हमारा आदिवासी समाच हजारों साल से हैक नहीं है है देश की आज़ादी के लड़ाई में आदिवासी ने बलिदान दिया कर नहीं दिया देश की प्रगति में आदिवासी ने योगदान दिया कर नहीं दिया देश की आज़ादी दिवाने में आदिवासी आगे ठेक नहीं थे ठेरा आप मुझे बताईए ये आपको पता है मुझे पता है इतियास को पता है कॉंग्रेस को पता नहीं है आज़ादी के इतने सालों तक जब तक अटल बिहारी बाजपाई देश के प्रधान मंत्री नहीं बने तब तक कॉंग्रेस को कभी आदिवासीों की याद नहीं आई आदिवासी मांग करते थे के हमारे लिए अलग मंत्राले हो अलग मंत्री हो अलग बजेट हो हमारे विकास के लिए योजनाय बने लेकिन कॉंग्रेस पार्टी को आदिवासीों की कोई परवा नहीं थी उनके पांच-पचास ठेकेदारों को लेकर के बैठ जाते थे और वोट बटोर करके अपनी सरकारे चलाते थे आदिवासीों के लिए मांग को कभी पूरा नहीं किया अटल विहारी वाजपाई देश के प्रधान मंत्री बंडे के बाद आज आदी के इतने सालों के बार पहली बार अटल जी ने अलग आदिवासी मंत्रालय बनाया आदिवासी मंत्री बनाया आदिवास्यों के लिए अलग बजेट बनाया और तब छेले करके ये आदिवास्यों के विकास की गाथा शुरू हुई भाईयों बहनों जो कॉंग्रेस आदिवास्यों को याद भी नहीं करती थी ऐसी कॉंग्रेस को कभी आप गुशने देंगे क्या गुशने देंगे क्या आप याद रखे उन्होंने कभी आपकी परवा नहीं की है आपकी चिंता नहीं की है भायों भारत की विकांस यात्रा में आदिवाश्यों का भुत्परवे योगदान है समाज के दिलित हो पीडित हो सोचित हो वंचित हो ओबिसी समाज के लोग हो पिछडे समाज के लोग हो हर किसी ने देश की भलाई के लिए देश के विकांस के लिए अपना योगदान दिया लेकिन आजहादी के बाद जितनी तेजी से उनका कल्यान होना चाहिए था समय सिमा में उनकी समस्याओं का समाधान होना चाहिए था ये करने की फुर्सत कॉंग्रेस पार्टी को कभी नहीं मिली वो सरकार बनाते थे चुनाव जीतने के सत्रंज बिछाने के लिए और फिर चुनाव लड़ते थे फिर सरकार बनता आते थे फिर सत्रंज बिछाते रहते थे उनको जनता जनारदन के बलाई की उनके टाइम टेबल में था ही नहीं उनकी योजना में था ही नहीं चुनाव के पहले गोचनाए करना अबादे करना और फिर बुला देना यही उनका कारोबार रहा था मेरे भाईयों भेरों हम इस देश के हर नागरी को ससक्त करना चाहते हैं हम इस देश के नागरी को सामर्थवान बनाना चाहते हैं मेरे आदिवासी भाईयों को हम शक्तिशाली बनाना चाहते हैं इसलिए हमारा रास्ता साब है, हमारा मंत्र है, बेटे बेटियों की पढ़ाई, युवा को कमाई, किसान को सिंचाई, बुजुर्गों को दबाई, और जन जन की सुनवाई, पढ़ाई हो, कमाई हो, सिंचाई हो, दबाई हो, जन जन की सुनवाई हो, इस काम को लेकर के हम आगे चल रहे हैं, ताकि हमारा समाज ससक्त बने, हमारे समाज में विकास की नई योजनाए बने, भाईयों बेनों, हम जानते हैं राजस्तान की सबसे बड़ी संकट, राजस्तान और गुजरात, दो राज्य हम लोग, हमेशा, अकाल से पीडी, पानी का कश्च, पानी के बीना, गुजरा कैसे करना है, ये चिंता का विश्य है, मैं बसुंद्रा राजे जी को बढ़ाई देना चाहता हूँ, कि एक महिला के नाते, पानी जब नहीं होए, उसकी सबसे ज़्यादा परिशानी, गर में माताओं बेहनों को होती है, सबसे बड़ी तकलिफ उनको होती है, और मीलों तक जाकर के उनको पानी लेकर के आना पड़ता है, और ये दूख, एक महिला मुक्हमंत्री जीतना समझ सकती है, उतना कोई नहीं समझ सकता, बसुंद्रा जी ने इस बात को समझा, और राजस्तान में पांच बर्ष में बर्षा का बुंद बुंद पानी बचाने के लिए, चार लाख अलग अलग सुभी धाएं खड़ी करने का, उन्होंने बगीरत काम किया है, और ये काम आगे भी जारी रहा, तो मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ, जैसे गुजरात में पानी की समस्या का समाधान हुआ, राजस्तान में भी पानी की समस्या का समाधान, ये पानी वाली ताकत जिसमें है, ऐसी वसुंद्रा राजे कर सकती है, भारतिये जंता पार्टी कर सकती है, और इसलिए कि आप मुझे बताइए आपने देश आजाद हुआ उस समय कि जो आपके बुजुरुक जिंदा होगे तो उन्होंने सुना होगा कि देश आजाद हो जाएगा तो यह जाएगा आजाद हो जाएगा तो वह जितने 80-90 साल की उमर के लोग होंगे उनको पूछोंगे तो वह बताएंगे लेकिन आजादी के बात कि इतने साल कॉंग्रेस का राज रहा कि दिल्ली में चार-चार पिड़ी एक ही परिवार ने राज किया 55-60 साल तक एक ही पार्टी का इस देश में दबदबा रहा गली से लेकर के दिल्ली तक और पंचाइट से लेकर के पार्लामेंट तक कॉंग्रेस का ही जंडा फैरता था आप मुझे बताईए क्या इतने सालों में आप लोगों ने जो जिन्दगी गुजारी क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेस के राज में आपको बिजली उपलब्द नहीं होती थी अंदेरे में गुजारा करना पड़ता था सच है कि नहीं है आपको दिया जला करके ही जीना पड़ता था आपको पानी के लिए मिलो तक जाना पड़ता था नहीं जाना पड़ता था आपको सचाले के लिए सुबे सूरज उगने से पहले अंदेरे में गर के बाहर जाना पड़ता था नहीं जाना पड़ता था दीन भर में कमी जाने का परिस्तिती पैदा हो तो सामत को सूरज ढलने तक इंतजार करना पड़ता था नहीं करना पड़ता था सोचाले का नामों निशान था क्या गाउं के रास्ते थे क्या बिजिले नहीं पानी नहीं सड़क नहीं बच्चों के लिए सिक्षा नहीं आप लोगों ने ऐसी जिंद्गी गुजारी है कि नहीं गुजारी है मैं आपको पूछना चाहता हूँ यह सारी मुसीबत का कारण यह 50-60 साल तक जो कॉंगरेस ने राज किया ने उसके कारण है क्या फिर से ऐसी मुसीबते आप चाहते हो फिर से ऐसी मुसीबते चाहते हो आपके बच्चों को फिर से ऐसा राजस्तान ऐसा बासवाड़ा देना चाहते हो आपके बच्चों को उससे बाहर निकालना है अकेली भारतिय जन्ता पार्टी निकाल सकती है दिल्ली में मोदी की ताकत और राजस्तान में भाजपा की ताकत मिल करके निकाल सकती है आप मुझे बताएए आज आदी के इतने साल के बाद मेरे आदिवाची भाई हो मेरे समाज के गरीब लोग हो किसी भी समाज का हो ब्रामिन का भी गरीब बेटा हो बनिये का भी गरीब बेटा हो पाटिदार का भी गरीब बेटा हो लेकिन रहने को गर नहीं है आदिवासी को अगर रहने को गर नहीं है जुग्गी जौपड़ी में जिंद्गी गुजारा करता है पैड के नीचे सो जाता है उसको पक्का गर मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए आप पूरी ताकचे बताओ तो मुझे काम करने का मजा आएगा गर मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए हिंदुस्तान के हर परिवार के पास अपना पक्का गर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए क्या सरकार ने ये काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी ने किया था कॉंग्रेस वालों ने किया था भाईयों बहनों मैंने मन में ठान ली है अगर आपके मुझे आशिज बाद मिल जाए मैं यह सपना पूरा कर दूँगा 2022 देखिए 2022 एना आज से 3-4 साल के बाद हमारे देश की आज़ादी के 75 साल होने वाले हैं गोविन गुरु जेसे महापुरुशों ने जिन सपनों को देख कर के बलिदान दिये थे उस आज़ादी के 75 साल हो रहे हैं और मैंने व्रत लिया है संकल्प किया है कि 2022 आज़ादी के 75 साल होंगे तब तक हिंदुस्तान में एग भी परिवार ऐसा नहीं होगा जिसका अपना खुद का पक्का गर नहीं होगा और कॉंग्रेस जैसा नहीं घरियाने चार दिवारे खड़ी कर दी मोधी जब प्रधान मंत्री आवास योजना करता है तो पक्का घर पक्की छत घर में नल नल में जल गैस का कनेक्शन बिजली एलिडी बल्ब सवचाले ऐसा पक्का पूरा घर ये मेरा सपना है अब आपको लगेगा कि भाई ये तो चुनाव आता है तो समनेता बोलते हैं मोधी भी बोलता होगा देखिए ये कॉंग्रेस वालों ने जो आपरू बनाई है ना हमारी आपरू वैसे नहीं है वो तो वादे करते हैं आपके हाकर करके कहा था ना कि हम मुबाइल फॉन मेरिन नुंगरपूर कहा था नहीं कहा था मेडिन दुग्रपूर मोबाइल फोन ऐसा कॉंग्रेस के नामदार ने कहा था कहा था अभी चुनाव का मैनिफेस्ट राजस्तान का निकला है गोशना पत्र निकला है क्या उस गोशना पत्र में उन्होंने कही लिखा है कि राजस्तान में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो made in डुग्रपूर मोबाइल फोन यहां बनेगा ऐसा लिखाए क्या लिखाए क्या जिसके नामदार जैसे नेता की राजस्तान की कॉंग्रेस पार्टी सीरियस नहीं लेती है उसको आपने सीरियस लेना चाहिए क्या उसकी प उनके मैनिफेस्टों में तक नहीं लिखा है और मचा देखिए कैसा जादूगर है यह फटी जेब में से मोबाइल निखालता है कि और made in इंडिया मोबाइल फोन दिखाता है और कहता है में में नुग्रपूर निकालूंगा इस नामदार को इतना ज्यान नहीं है NCC क्या हойти इन नामदार को यह उसके इस देश मैं जब उनकी सरकार थी मेडम की सरकार थी मेडम सोनियां जी की दिल्ली में रिमोट कंट्रोल से सरकार चलाती थी जम मेडम सोनियां जी की सरकार थी रिमोट कंट्रोल से देश चलाती थी तब हिंदुस्तान में मुबाइल फ्रेक्टरिया मुबाइल फॉन बनाने की फ्रेक्टरिया कितनी थी पता है आपको कितनी थी चार कितनी ज़र आप बोलियों तो याद रहेगा कितनी कॉंगेरेस के जमाने में मेडम की सरकार थी तब देश में मुबाइल फोन बनाने की कमपनिया कितनी थी आज 125 है 125 आज कितनी है आज कितनी है आज कितनी है बताइए नामदार के वादे सही के हमारे वादे सही भाईयों बहनों हम बादा करते हैं लेकिन आपको हिसाब भी देते हैं कि हम कैसे काम पूरा करेंगे हमें अभी तो चार साल मिला है काम करने का उनको चार पीडी ने काम किया मोदी को चार साल मिला है उनकी चार पीडी से ये मोदी ने चार साल में अनेक गुना जादा काम कर दिया है जब मैंने ठान ली है कि मुझे हर परिवार को घर देना है तो सिर्फ बाते नहीं हैं अब तक एक लाग पचीस हजार एक करोड़ एक करोड़ पचीस लाग भायो बैनो एक करोड़ पचीस लाग मतलब सवा करोड़ इतने गर बन गए उनको चाबी दे दी ये दिवाली उन्होंने उस गर में मनाई भायो बैनो राजस्थान में साथ लाग घर्ब की चाबी दे दी चाहिए और ये हमारे बांसवाड़ा में एक लाग गरीवों के घर की चाबी दे जाए चकीए इतना काम कर दिया है लेकिन ये हमारे लिए तो संतोस नहीं होता है हम तो कहते अभी भी रुकेंगे नहीं चुना कि देश की आज़ादी के 75 साल होना है तब तक मुझे एक भी परिवार बीना घर रहने नहीं देना है आपको पक्ता घर होगा आपको पक्ता घर मिल गया होगा हो सकता है आपके पिताजी के जमाने से आपके पास पक्ता घर होगा लेकिन आपको पता है आपके वोट की ताक करे तो मन में संतोस होता है जुख नहीं होता है किसी गरीब को भुका विक दिकव को खाना खिला है तो संतोस होता है नहीं होता है हिए होता है कि अब कि ऐक्वोट की टागत कह Evangelism आप एक वोट दोगे आपके वोट से बाजपा की सरकार बनेगी लेकिन उसे राजस्तान के हर गरीब का घर बनने वाला है आपका वोट सिरफ बाजपा की सरकार नहीं राजस्तान के हर परिवार का पक्का घर बनाने वाला वोट है और इसलिए ये वोट अगर आपके दिल में देख के गरीबों के प्रती प्यार है हमदर्दी है उनको भी पक्का घर मिले ऐसी इच्छा है तो मेरा आगर है ये पुन्य का काम है एक वोट से गरीब का घर बन जाए गरीब सुपचेन की जिन्दगी जीले ये पुन्य का काम कौ चोड़ेगा भाईयो भैनो भाईयो भैनो हमाई वागर शेत्र में जब मैं उदैपुर आया था कुछ समय पहले आपको याद होगा पंद्रा हजार करोड रुपिये की विकास की योजनाय मैं गोशित करके गया था और गोशित करके गया ऐसा नहीं वसंद्राजी ने उसको जमीन पर उतारने के लिए एडी चोटी का जोड लगा दिया है आपका वोट फिर से उस काम को पूरा करने की मुझे ताकत देगा इ इसलिए मुझे आपके वोट की जरुवत है भाईयों भाईयों भारत सरकार ने हमारे राज में आठ मेडिकल कॉलेज को स्विकृति दी है मुझे बताइए क्या यहां हमारे बच्चे डॉक्टर बन सकते हैं नहीं बन सकते हैं आपका सपना आएक नहीं आपका बच्चा भी डॉक्टर बने आपकी बेटी डॉक्टर बने आप चाहते कि नहीं चाहते हैं आपका बेटा डॉक्टर बने चाहते कि नहीं चाहते हैं आ आपका एक वोट आपका बेटे को डॉक्टर बना सकता है आपकी बेटी आपके गाउं में सड़क आने वाली है आपके वोट से आपके घर में बिजनी आने वाली है आपके वोट से आपके बच्चों को रोजगार मिलने वाला है आपके वोट से आपके इलाके में मेडिकल का कॉलेज आने वाला है आपके वोट से आपके गरीब परिवार में गैस का कनेक्शन जाने वाला है आपके वोट से आपके गरीब के गाउं तक बसका वहवार होने वाला है और इसलिए भाईयो भेनो मैं वोट आपके लिए मांगने आया हूँ आपके उजवल भविश्य के लिए मांगने आया हूँ आपको मुसिबतों से भार निकालने के लिए आया ह और इसलिए भाईयों बेनों आप मुझे बताईए ये किसानों के नाम पर इतने गबगोले चला रहे इतने गबगोले चला रहे हैं अरे इस देश के पहला प्रधान मंत्री अगर सरदार बुलब भाई पटेल होते न तो ऐसी गलत नीतियों वाली सरकार न बनती देश का किसा कभी मुसीबत में नहीं आता अरे देश का किसान करजदा नहीं बनता देश का किसान औरों को धन देने वाला बन सकता था सरदार साब जैसा वीजन होता तो लेकिन देश का दुर्भागि रहा कि कॉंग्रेस के ऐसे नेता आए कि जिनको यह तक पाता नहीं है कि चने का पौ रहे ना जरा उनको सामने चार-पांच पोधे रगदर बता जी नाम बता दो क्या है मूंग और चने पे जिनको फ़रक नहीं है वो किसान की बातेर कर रहे है कि ऐसे लोगों पर भरोसा कर सकते हैं कि आप अर इससे लिए भाईयों भेनो MSP कॉंग्रेस के जमाने में किसानों की मांग थी कि लागत का डेड़ गुना पैसा मिलना चाहिए यह कॉंग्रेस वालों ने नहीं सुना अगर मेडम की सरकार ने बात सुन ली होती स्वामिनाथन कमिशन को स्विकार कर लिया होता तो आज मेरे किसान पर कोई मुसिवत न होती लेकिन उन्होंने नहीं किया हमने आकर के कर दिया और किसान क्यों जितनी लागत है इसका डेड़ गुना बाजार में किमत मिलनी चाहि किये यह पक्का करने का काम हमारी सरकार ने किया और इसलिए भाईयों भैनों करीब करीब छे हजार करोड रुपिया का किसानों से फसल खरीजने का काम वसुंद राजी ने किया दस लाख रुपिय का विमा प्रदान मत्री फसल विमा योजना के तहर जिन किसानों को मुसिवत आई अब तक पंद्रा सो करोड रुपिया करीब करीब पंद्रा सो करोड रुपिया यह प्रदान मत्री फसल विमा योजना से किसानों को मिल चुका है भाईयों बैटो यह यह स से आगे कुछ नहीं दिखता है और इसलिए मेरे भाईयों भेनों मैं आज आपसे आग्र करने आया हूं कि आप भारतिये जंता पार्टी को विजय बनाएए भाईयों भेनों आज संभिधान दिवस है और मैं मेरे आदिवासी भाईयों के बीच में हूँ मैं इदिवपूर बासवरा के इसलाके में आया हूँ बाबा साब आमबेड करको नमन करना क्योंकि हम सब को अधिकार देने का राम बाबा साब आमबेड करने किया है यह हमारे संभिधान की ताकत है कि एक चायवाला देश का प्रधान मंत्री बन सकता है एक दलीत मा का बेटा डेश का राश्ठपती बन सकता है एक खेत में खेती करने वाले किसान का बेटा देश का उपराश्ठपती बन सकता है यह बाबा साब अमबेड कर और भारत के संभिधान की ताकत है इसके करण संभव हुआ है भाईयो बेहनों यह कॉंगरेस पार्टी उनकी सोच में अब ये पूछ रहे हैं नेता जी उनके मोधी बताएं उनकी जाती क्या है बताओ भाई क्या ये जाती का खेल खेलना चाहिए क्या अरे जात पांत पूछे न कोई हरी को बजे सो हरी का होई ये कॉंग्रेस वालों के दिमाग में ऐसी जाती वात भर गया है जाती वात का जहर उनकी रगों में एने जनम से ही गुट्टी में पिला दिया जाता है कॉंग्रेसी परिवार में बच्चे पैदा होते ही सहे गुट्टी इसी की पिलाते होंगे जाती वाद का जहर जाता नहीं है और कभी उनको महर्ची वालमी की मिल जाए तो उनको भी पूछेंगे तुम्हारी जात कौन सी है अगर उनको तुलसिदाजी मिल जाए उनको भी यह तो पूछ लेंगे हाँ पर तेक तुम्हारी जात कौन सी है भाईयो बहनों ये कबीर को भी तुम्हारी जाती पूछ लेंगे ये संतर अविदास को भी उसकी जाती पूछ लेंगे अरे देश को महान ज्यान के संपधा देने वाले महापुर्शों की भी जाती पुछने से कत्राएंगे रही क्योंकि उनके दिमाग में जाती भरी पड़ी है भाईयो भेणों ये जाती वाद के घोर जाती वादी लोगों को हमेशना हमायसा के लिए हटाना चाहिए अहमारा मंत्र है सबका साथ सबका विकास सबका साथ सबका विकास इसी महान परंपरा को ले करके हम आगे चल रहे हैं और भाईयो भेणों इनको तो एक परिवार के शिवाय कुछ दिखता ही नहीं है आप मुझे बताएए आदिवासियों की उनिवर्सिटी बने उस पर नाम किसका होना चाहिए क्या उन नामदार के परिवार कही होना चाहिए क्या ना एकी परिवार का होना चाहिए क्या हमने 2016 में दो अलार सोला में जन जातिय विश्वाद विद्धाले का नाम हमारे किसी नेता के नाम पर नहीं किया हमारे किसी परिवार जिन के नाम पर नहीं किया हमारे माता पिता के नाम पर नहीं किया अगर हमने जन जातिय विश्वाद विद्धाले का नाम किया तो गोविंद के नाम पर किया मेरे भाईयों बेनों यह हमारी सोच है उनके लिए उनके परिवार से आगे कोई सोच रही है आप मुझे बताइए यह हमारा बासवाड़ा है बुद्पुर्वं मुक्यमंत्री उनकी यह कर्म भुमी क्या आज भी हरीदेव जोशी को याद करते हैं नहीं करते हरीदेव जोशी के काम को लोग याद करते हैं क्या कारण है इस परिवार ने उनको भी भुला दिया उनको भी लोगों के स्मृति से निकाल दिया कॉंग्रेस पार्टी में एक परिवार के सिवाए कोई नहीं चलता है भाईयों आप मुझे बताइए मोहनलाल शुगाडिया दिग्जनेता के ठेग नहीं थे अरे राजस्तान में ऐसे ऐसे लोग परदा हुए कॉंग्रेस में भी जो कभी प्रधान मंत्री बन सकते थे लेकिन उन्हों ने अगर सर उठाया तो इस परिवार ने सर को ही अलग कर दिया सत्ता से अलग कर दिया उनको नीचा कर दिया प्रटी बन गई है एक नामदार की पार्टी बन गई है और कॉंग्रेस का तो सुल है कि सबसे पहले नामदार भी फिर नामदार का परिवार उसके बाद परिवार के दरबारी ऑसके बाद वोटमेंक के ठेकेदार उसके बाद जाती वाद उसके बाद देश उनको याद आता है भाईयो बेहनों हमारे लिए तो दल से बड़ा देश है भारत माता की जय यही हमारा सपना है यही हमारा इरादा है यह कॉंग्रेस का रवया रहा है और इसलिए मेरे भाईयो बेहनों जिस कॉंग्रेस को न विकांच की परवा है ना आपके उजबल भविश की परवा है ना आपके बच्चों की जिंदगी की परवा है ऐसे लोगों को भाईयो बेहनों हमने किसी भी हालत में अब राजस्तान क धर्ति पर फिर से कभी आने नहीं देना चाहिए आज मैं जब डुंगरपूर आया हूं तो मैं एक बात का गर्व के साथ कहना चाहूंगा देश में जो स्वच्छता अभ्यान चला है उस स्वच्छता अभ्यान में डुंगरपूर ने कमाल करके दिखाया है बाइव भेनों जब हमारा बांसवाड़ा हमारा डुंगरपूर आज देश में स्वच्छता की मिशाल बन गया जो लोग आदिवाश्यों को नीचा देखते हैं समाज के पिश्डी वर को निचा देखते हैं उन लोगों को ऐसा चाटा मारा यहां के लोगों ने ऐसा चाटा मारा है कि तुम हमें अभूत समझते हो अरे देश कैसा होना चाहिए इसका नमूना पैदा करने की ताकत डुंगापुर और बासवाडा के लोगों में होती और चं मनिलाल राना का सवनमान करने का सवभागी मिला था इसी धरती के मनिलाल राना जितने इतना बड़ा काम कर दिया था उनको सम्मान करने का मुझे मोका मिला था भायो मैंनो यह काम आपने किया है जनता जनार्दन ने किया है स्वच्छता में नाम रोशन किया है और मेरे सपन को आपने पुरा किया है और इसलिए में धर्ती को नमन करता हूं आपको नमन करता हूं आपका जितना साधूबाद करू उतना कम है इस काम को आपने करके दिखाए है भाईयों बैनों आने वाले दिनों में मतदान भारी हो भारतिय जनता पार्टी विजई हो इसके लिए भाजपा की सरकार बनाने के संकल्प के साथ और एक भी कॉंग्रेजी पिछली बार कुछ गुश गहे थे इस बार एक भी कॉंग्रेजी यहां से जैपूर पहुंचना नहीं चाहिए एक भी जीतना नहीं चाहिए साथ आपका एक वोट क्या ताकत रखता है वो आपको मेरे समझाया है मैं आपसे आगरह करता हूँ भारतिय जनता पार्टी को विजई बनाईए कमल के निशान बटन पर उंगली दबाईए और आपका अपना भविश्य लिखिये मेरे साथ दोनों भात बन करके ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवार्ट टूंगरबुल पासवारा के सांसत भाई मांशंगर जी निवदन करूँगा कि इस सभाव में सब पतार हुए भायों बैनों को और हमारा आदर ने प्रधान मंत्री जी का अभार वेकरें भाई मांशंगर जी नरेमा झाल